नमस्कार दोस्तों, मेरी चानल में आपका स्वागत है मेरा नाम स्नीहल अमूल है सब यूट्यूबर्स को शुक्रिया जिनकी वज़े से मैंने आज ये सारे गैजेट्स लिये है आज मैं आपको मेरा होम ठेटर सिस्टम दिखाने वाली हूँ जो कि मैंने बेडरूमे सेट किया है एक वाइट कलर की वॉल को मैं प्रोजेक्टर स्क्रीन की तरह यूज़ कर रही हूँ ये उसकी ब्राइटनेस है जब रूम की लाइट चालू है ये मूवी के लिए अच्छा ठेटर है बट मैं प्रेजेंटेशन के लिए रिकमेंड नहीं करूँगी लाइट पन करने के बाद देखिए उसकी ब्राइटनेस ऐसी होती है ये काफी ब्राइट है LCD प्रोजेक्टर है और इसमें आपको वर्टिकल और होरिजोंटल करेक्शन मिल जाते है ये मेरे गैजेट्स है मेरे प्रोजेक्टर का ब्राइट वैन क्यों है उसका मॉडल नंबर है V630 Performance इसमें होरिजोंटल और वर्टिकल करेक्शन दिये गए है इसकी वज़े से अब स्क्रीन को एजिस्ट कर सकते है मेरा होम ठेटर सिस्टम सोनी ब्राइंड का है मॉडल नंबर है DAV-TZ145 ये एक 5.1 आउटपुट सराउंड चैनल होम ठेटर सिस्टम है मेरे होम ठेटर को मैंने फायर टीवी स्टिक 4K से इंपुट दिया है साथ ही मैं MI Box S का भी इंपुट HDMI 1 में लगवाया है ये है मेरा Android MI Box S ये है मेरा Amazon Echo Dot 4th Generation विपरो का स्मार्ट पल्प 12W का इन सबको मैंने लिंक करवाया है आप प्रोजेक्टेट के साथ Bluetooth स्पीकर्स भी लिंक करवा सकते हो अगर आपको हॉरर मोविस पसंद है मैं ये पीटरॉन बेसबर्स यूज करती हूँ तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो मेरे होम ठीटर को मैंने एक स्मार्ट होम ठीटर में कनवर्ट किया है ये लाइट पल्प लाइट फेक्ट्स देता है चलो देखते हैं मैंने Amazon Echo Dot को और स्मार्ट पल्प को आपके सामने लगवाया है ताकि आप इसके इफेक्ट्स एक साथ देख सको फिलाल तो मैंने Fire TV स्टिक अटाच की है और मेरे पास सब्सक्रिप्शन है Hot Star का तो चलो उसी की वीडियो चला के देखते हैं ये मैंने वीडियो चला दी देखते हैं ये connections काम करते हैं कि नहीं आज cricket match है तो चलो वही वीडियो आज चलाते हैं ये मेरी वीडियो चलो हो गई देखते हैं अभी कैसे Alexa काम करती है Alexa, pause the video देखो, उसने मेरी पहले वीडियो pause करी और फिर light लगा दी Amazon Alexa, resume video light off कर दी है और ये वीडियो चलो हो गई इस तरह से मैं pause और resume का function यूज़ करती हो Alexa, pause video Alexa, resume video perfect, मुझे ऐसे ही चाहिए था कि जब मैं pause करूँ, Alexa pause video कर दे और light चला दे बट ये features बस prime video और hot star को apply होते हैं, बागी के subscriptions को ये apply नहीं होते मैं आपको बोलूँगी कि आप एक 5.1 input वाला home theater ले लो मुझे पहले ये नहीं पता था, इसलिए मैंने ये simple सा लिया इसमें एक aux output है, जो मुझे 2.1 output देता है जब मैं इसकी DVD player और USB player में कुछ play करती हूँ, तब ही मुझे 5.1 surround channel मिलता है और वो भी DTS Prologic 2 के method से ये surround sound produce करता है एक budget home theater system के लिए ये काफी अच्छा है तो friends, ये था मेरा वीडियो, अगर आपको पसंद आए, तो please like करे, share, comment और subscribe कर दे और notification bell को भी on कर दे, ताकि मेरे आने वाले वीडियो आप तक पहुचते रहे Thank you मेरे next वीडियो में मैंने MI Box S और Fire TV Stick के बारे में अच्छे से जानकारी दी है उसके नए interface के बारे में में भी बताया है So please stay tuned